शर्षांक आसन सुनिष्चित करें कि आपके पेर के अंगुठे एक दूसरे को परस पर चु रहे हूं। अब अपनी हतेलियों को घुटनो के बीच रखें। अब साश छोड़ें और अपनी हतेलियों को आगे की ओर खीचते हुए अपने शरीर को झुकाएं। सुनिश्चिक करें कि आपकी भुजाएं समानतर हों और आपकी ठोड़ी जमीन पर अपनी दृष्टी सामने की ओर बनाये रखते हुए इस मुद्रा में कुछ देर आराम से रहें सामा नेरूप से सांस लें और छोड़ें शशांक आसन कब से रहत दिलाता है और पाचन क्रिया में सुधार लाता है यह आसन पीच दर्द में भी रहत दिलाता है हाइबी पीड यानि उच्च रक्त चाब के रोग्यों को यह आसन सावधानी के साथ करना चाहिए घुटनों में गठ्या की शिकायत के रोग्यों को ये आसन सावधानी से या फिर नहीं करना चाहिए यदि आपके पीठ में अत्यधिक दर्धो तो कृपया ये आसन ना करें कुछ समय तक शशांकासन में रहने के बाद सांस लेते हुए उपर आएं और अपने शरीर को सीधा करें अब सांस छोड़ते हुए उन्ह वजरासन में आ जाएं अब अपने शरीर को एक तरफ जुकाते हुए अपने दोनों पैरों को सामने की ओर सीधा करें और विश्राम आसन में आने के पस्चात विश्राम करें नियमित रूप से करने पर शशांक आसन आपको तनाव और प्रोध घटाने में मदद करता है